So welcome to ShuklaStudyPoint, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShuklaStudyPoint में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों इस समय बहुत ज़्यादा असमंजस और बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न आप लोगों के मन में बना हुआ होगा, बहुत ज़्यादा आप कंफ्यूज है परीक्षा को लेकर के। वहीं लगातार आप देख रहे होंगे कि खबर आ रही है कि अब अभी तक सत्रह तक जो है स्कूल कॉलेज बंद थे, अब आपकी खबर आ रही कि जो है परीक्षा जो है आपकी जो स्कूल कॉलेज है वो तेईस तक बंद कर दिए गए हैं। इसी संदर्भ में बात करूँगा, यूपी में कोरोना को मद्देनजर रखते हुए सरकार ने तेईस जनवरी तक सभी स्कूल कॉलेज को बंद कर दिया है। अब यहाँ तो ये बंद करने का आदेश दे रहे हैं। वहीं बात की जाए यूनिवर्सिटी अपनी परीक्षा को लेकर के स्कीम जारी कर चुकी हैं, लेकिन उस पर जो है दूसरी कोई संशोधित स्कीम नहीं जारी कर रही कि हाँ पेपर होगा कि नहीं होगा। छात्रों को एकदम से एकदम से बेकार करके रखे हैं और कुछ उसमें ये भी नहीं बता रहे कि हाँ नई स्कीम, अरे यार एक स्कीम ही तो जारी करनी कि पेपर होंगे कि नहीं होंगे, एक पुष्टिकरण के लिए एक जो है जारी कर देना चाहिए स्कीम ऑफिशियल वेबसाइट पर। लेकिन कुछ ना, बस इन लोगों को क्या काम क्या है, बस वही एक स्कीम जारी करेंगे, उसी पर जो है सरकार कुछ और नियम लगाएगी, यूजीसी कुछ और कहेगी, यूनिवर्सिटी कुछ और कहेंगी, इसी प्रकार से हम मंथन करते रहेंगे। बस कुछ करना नहीं है इन लोगों को, बस यही करें कोरोना आ गया, कोरोना में पेपर नहीं होगा, पेपर की स्कीम होगी, फिर वो टलेगा, फिर वो ये भी नहीं बताएंगे कि टलेगा कि नहीं टलेगा, पेपर होगा कि नहीं होगा। अब इधर ये देखिए ये खबर आ गई कि तेईस जनवरी तक बंद है। भैया तेईस जनवरी तक बंद है तो गोरखपुर विश्वविद्यालय जो सत्रह से पेपर होना है उसको लेकर के कुछ जो है नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पर दिखाई नहीं पड़ रही है ना। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के जो है विश्वविद्यालय की जो पेपर बीस से होने उसकी कोई नोटिफिकेशन दिखाई पड़ रही है, ये आप देख सकते हैं। और वहीं बात की जाए जैसे कि लखनऊ विश्वविद्यालय की बात की जाए तो लखनऊ विश्वविद्यालय के चलिए मान लेते हैं, इन्होंने किया कि उत्तर प्रदेश शासन के निर्देशानुसार कोविड संक्रमण के दृष्टिगत लखनऊ विश्वविद्यालय परिसर एवं संयुक्त महाविद्यालय पूर्व की भांति दिनांक तेईस जनवरी दो हज़ार बाईस तक सभी चीज़ें बंद रहेंगी और सभी कक्षाएं ऑनलाइन संचालित होंगी। और क्या कर दिया गया है, जो परीक्षाएं विषम सेमेस्टर की थी वो सेमेस्टर जो वो परीक्षाएँ थी वो रद्द कर दी गई। ऑफिशियल जो है नोटिस जो है लखनऊ विश्वविद्यालय जारी कर रहा है। तो ऐसे में इन लोगों को भी जारी करना चाहिए, लेकिन ये लोग जारी ही नहीं कर रहे हैं। ऐसे में जो छात्र जो है दिल्ली में बैठे हुए हैं, कुछ छात्र जो है अलग अलग स्थानों पर काम कर रहे हैं, वो छात्र छात्राएं कहाँ से आएंगे, का कैसे होगा, वो सब इन लोगों को नहीं एक प्रकार से दिखाई पड़ रहा है अभी। और भी बात करूंगा, कुछ खबरें बहुत जो है अहम है उसके बारे में चर्चा करूंगा और भी विश्वविद्यालय की, आइए बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर बता दूं, कोरोना संक्रमण और चुनाव प्रक्रिया को देखते हुए कुछ छात्र विश्वविद्यालय की परीक्षा को लेकर के असमंजस में है मेरठ विश्वविद्यालय की, जबकि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय ने स्पष्ट कर दिया कि परीक्षा के जो समय है उसने बताया है परीक्षा अपने निर्धारित समय पर ही होगी। विश्वविद्यालय की ओर से जनवरी के आखिरी सप्ताह से परीक्षा की शुरू करने की तैयारी, हालांकि चुनाव को देखते हुए बीच में छात्रों को लंबा अंतराल दिया जा सकता है। विश्वविद्यालय और कॉलेजों में अभी सेमेस्टर मतलब विषम सेमेस्टर के परीक्षा फॉर्म भरे जा रहे हैं। फॉर्म भरने की अंतिम तिथि जो है सत्रह जनवरी तक तय की गई है। विश्वविद्यालय की ओर से परीक्षा को लेकर के केंद्र और जो है अन्य तैयारियां की जा रही है। कोविड को देखते हुए परीक्षा केंद्रों की संख्या बढ़ाई जा सकती है। वहीं साथ ही पिछले साल की तरह तीन घंटे की परीक्षा जो है की जगह डेढ़ घंटे की परीक्षा का पेपर जो है पैटर्न अपनाया जा सकता है। हालांकि अभी इस पर विश्वविद्यालय की ओर से कोई निर्णय भी नहीं लिया गया है, शासन से निर्देश आने पर ही ऐसा किया जा सकता है, ऐसा खबर है। वहीं बात करूं महाविद्यालय के प्रचार जो है गोरखपुर विश्वविद्यालय की बात कर रहा हूं, महाविद्यालय के प्रचार विश्वविद्यालय प्रशासन द्वारा सत्रह जनवरी से शुरू हो रही परीक्षा की संशोधित समय सारणी जारी करने के बाद भी सवाल उठ रहे हैं। उनका कहना है कि एक दिन में दो दो महत्वपूर्ण विषयों की अलग अलग दिन परीक्षाएं आयोजित करने की मांग की गई थी। कुलपति ने ऑनलाइन बैठक में समय सारणी संशोधित कर करने का आश्वासन भी दिया था। बावजूद इसके संशोधित समय सारणी में भी अभी कई त्रुटियां रह गई, जैसे कि उदाहरण के तौर पर सत्ताईस तारीख व अट्ठाईस तारीख को प्रथम पारी में राजनीति शास्त्र और द्वितीय पाली में अंग्रेजी की परीक्षा तथा नौ तारीख, दस तारीख और ग्यारह फरवरी को मतलब इतिहास के साथ साथ संस्कृत की तथा बारह तारीख को, तेरह को और चौदह को हिंदी के साथ अर्थशास्त्र की भी परीक्षा दी गई है, जो कि छात्रों के हित में बिल्कुल भी नहीं है। वहीं स्व वित्त पोषित महाविद्यालय प्रचार परिषद के जिला उपाध्यक्ष सर्वेश दुबे ने बताया कि कुलपति के साथ बैठक के बाद संशोधित समय सारणी जारी हुई और उसमें भी अभी तमाम प्रकार की त्रुटियां हैं। एक ही दिन में दो दो प्रमुख विषयों की परीक्षा आयोजित करना विद्यार्थियों के हित में नहीं है। विश्वविद्यालय प्रशासन को पुनः इस पर विचार करना चाहिए। उन्होंने कहा कि कुलपति को व्हाट्सएप के जरिए सूचित कर एक व्हाट्सएप के मतलब कि एक बार फिर से समय सारणी संशोधित करने की मांग की गई है ताकि परीक्षा शुरू होने से पहले इसमें सुधार हो सके। और आज आपकी तारीख भी कितनी है, आज सत्रह तारीख है मेरे प्यारे दोस्तों। तीन दिन बाद आपकी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की विश्वविद्यालय के पेपर होने हैं। इसको लेकर के ऑफिशियल नोटिस उनके वेबसाइट पर नहीं जारी हुआ है। एक जो है नोटिस जो था उसके बारे में हमने कल बताया था आपको, वो मतलब नोटिस नहीं था, एक जो है खबर थी जागरण संवाददाता, उसको लेकर के कुछ बताई बताने का प्रयास किया गया था, लेकिन वो शायद उतनी पुष्टिदायक खबर नहीं थी, इसलिए अभी विश्वास करना कि आपके पेपर नहीं होंगे। लेकिन आपको बता दूं मेरे प्यारे दोस्तों, मैं एक बात में खुल करके बोलना चाहता हूं खुले मंच पर कि पेपर की बात करूं तो पेपर में बहुत ज़्यादा ढिलवाई खींच रहे हैं और पेपर जो है या करवा लें या ना करवा लें, एक एक बात बोलें और उसमें जो है बीच की जो खबरें आती है इधर उधर की, उससे ज़्यादा डिस्टर्बेंस होता है। तो आप लोग परेशान मत होइएगा, जो भी होगा देखा जाएगा। आप लोग अपने जो है कमर कस के रखें, अपनी परीक्षा को एक प्रकार से परीक्षा की तैयारी आप लोग करते रहें। अब पेपर जब इच्छा हो उनके लिए आप बीस तारीख इससे पहले आपको बता दूं कि आप अपने कॉलेज में जरूर संपर्क करते रहें, कॉलेज में संपर्क करते रहें। अगर आपकी परीक्षा छूटती है तो एक प्रकार से उसका जिम्मेदार यूनिवर्सिटी और कॉलेज होंगे, आप लोग परेशान मत होइएगा। और बता दूं आप लोग चाहे जो भी, चाहे दीनदयाल वाले हों, चाहे राम मनोहर लोहिया वाले हों, सभी लोग जो है अपने कॉलेज में परापर संपर्क करते रहें लगातार की जो है उसके एडमिट कार्ड या फिर कैसे परीक्षा होगी क्या नहीं होगी। वैसे आपको बता दूँ कि परीक्षा तेईस तारीख तक जब सारे स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी बंद करने का आदेश दिया गया तो परीक्षा कैसे हो सकती है, यही प्रश्न उठता सबसे पहले। तो हो सकता है आपकी परीक्षा टल जाए और मेरी भी यही कामना है कि टल जाए परीक्षा, ताकि अभी आपकी तैयारी कुछ हो नहीं पाई है। लेकिन लगातार मैं आप लोगों के लिए लगातार प्रयास करता रहता हूं और परीक्षा की तैयारी के लिए आपके पास कंटेंट देता रहता हूं। ऑब्जेक्टिव का मॉडल पेपर, लिखित का मॉडल पेपर, सभी विषयों के आपके ShuklaStudyPoint channel पर उपलब्ध हैं। आज रात के जो है आठ बजे से आपकी होम साइंस की क्लास चलने वाली है, उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों के ऊपर चर्चा की जाएगी। तो होम साइंस के प्रथम सेमेस्टर के छात्र छात्राएं उसको देख सकते हैं। वहीं बात करें आज की ही रात में आप देखेंगे नौ बजे से आपकी ई उसकी क्लास मनोविज्ञान के जो है ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न होंगे, उसमें सौ से अधिक प्रश्नों को होम साइंस के ऑब्जेक्टिव के सौ से अधिक प्रश्नों को करवाया जाएगा, जो कि लिखित और ऑब्जेक्टिव दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इन सभी को आप देखते रहिए, मॉडल पेपर पढ़े हुए चैनल पर, सिलेबस देखिए, महासंग्राम वीडियो देखिए, तमाम सारे वीडियो पड़े हुए हैं, सभी को देख करके आप आसानी से तैयारी कर सकते हैं। लेकिन परीक्षा टल जाए तो इससे अच्छी कोई बात हो ही नहीं सकती। ओके, तो आप लोग भी यही माने कि परीक्षा आपकी टल जाए। आप लोग अपने कॉलेज वगैरह पर जो है पता करते रहें, अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर लगातार बने रहें। हालांकि मैं भी बना हुआ हूँ, लेकिन आप लोग और भी बनाए रहें, आप लोग और सचेत रहें, चूँकि आप लोगों की परीक्षा है। हमको तो बता के चले जाना कि आपकी परीक्षा ये होगी ये नहीं होगी, तो लेकिन आपको तो परीक्षा देनी पड़ेगी ना, तो आपके पेपर छूटेंगे, मेरे तो नहीं छूटेंगे ना। तो इसलिए आप लोग भी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर बने रहें, ताकि क्या हो कि अगर मान लेते हैं मैं ना देख पाऊँ तो आप लोग तो उसको जो है ढूंढे। आप कम से कम नहीं बहुत सारे लोग हैं, तो आप लोग अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर लगातार बने रहें, क्योंकि वही की जो नोटिस होगी वही मानी जाएगी। और मैंने भी ईमेल वगैरह के माध्यम से पूछने का प्रयास किया दो तीन चार विश्वविद्यालयों में कि पेपर के क्या क्या कैसे होगा, अभी तक कोई रिस्पांस नहीं आया। जैसे ही रिस्पांस आता है आपको बताने का प्रयास करेंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद सभी का। वीडियो पसंद है तो लाइक करिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए सभी दोस्तों के पास, ताकि सभी जो बच्चों के मन में कंफ्यूजन बना हुआ है वो उनका कंफ्यूजन दूर हो सके। ओके, धन्यवाद आप सभी का।